नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका Career Counseling की सीरीज़ में। बच्चों, Career Counseling की सीरीज़ में हम बात करेंगे गवर्नमेंट जॉब्स के ऊपर। बच्चों, आज के समय में हर अभ्यर्थी की इच्छा होती है, उसकी सपना होता है एक कि वह गवर्नमेंट Job लगे, क्योंकि बच्चों वर्तमान परिस्थितियां ही इस प्रकार की हैं कि हर फैमिली, हर फैमिली मेम्बर है जो, यानी कि अगर माता-पिता हैं वो भी चाहते हैं कि उनका बच्चा है वो गवर्नमेंट सर्विस में जाए। बच्चों, गवर्नमेंट सर्विस में आप अपनी योग्यता के अनुसार, अपनी रुचि के अनुसार बहुत ही बड़े पदों पर जा सकते हैं, यानी कि काफ़ी सम्मानजनक पद हैं जिनकी तैयारी कर कर आप अपना सपना पूरा कर सकते हैं। लेकिन बच्चों, एक जो अपना अगर करियर की बात करें तो हमारा करियर है वो हमारे फ्यूचर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ होती है बच्चों, क्योंकि यदि हमारा करियर अच्छा होगा बच्चों तो हमारा भविष्य भी बहुत ही सुंदर होगा। लेकिन बच्चों, कई बार हमारे सामने ऐसी परिस्थितियां आती हैं कि हम अपने फ्यूचर के बारे में डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि हम किस फील्ड को चूज़ करें, क्योंकि बच्चों कई बार गाइडेंस की कमी के होने की वजह से या कई बार गलत गाइडेंस मिलने की वजह से हम कई गर-, बहुत बार गलत फील्ड को चूज़ कर लेते हैं। तो बच्चों, अगर आपने गलत फील्ड को चूज़ कर लिया है और आप वर्तमान में जिस स्थिति में भी हैं या जिस मोड़ पर खड़े हैं, मोड़ पर खड़े हैं आप, वहाँ से भी आप अपने करियर की एक अच्छी शुरुआत कर सकते हैं यदि बच्चों आपको एक अच्छी गाइडेंस मिले। तो बच्चों, हमारा जो मोटिव है वीडियोस बनाने का वो यही है Career Counseling के ऊपर कि हम आपको एक अच्छी गाइडेंस दें और एक अच्छी राह की तरफ लेके जाएं ताकि आप एक अच्छा फ्यूचर बना सकें। तो बच्चों, हमने गवर्नमेंट सर्विसेज के ऊपर क-, सारी वीडियोस बनाई हैं। लगभग गवर्नमेंट सर्विस की अगर बात करें तो केंद्र सरकार की भर्तियों में हमने सभी वीडियोस बनाई हैं, जितने भी बोर्ड हैं, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड हो गया, एसएससी हो गया यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हो गया, बैंकिंग के जितने भी एग्ज़ाम हैं, सारे ही एग्ज़ाम को हमने अलग-अलग से कवर अप किया है। यदि आप ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं किस, कि किस फील्ड को चूज़ करें तो आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं और अपना फ्यूचर डिसाइड कर सकते हैं। उसी प्रकार बच्चों, अगर हम बात करें राज्य सरकार की भर्तियों की, तो बच्चों हमारा जो फोकस है वो रहेगा मेनली Rajasthan सरकार की भर्तियों पर। Rajasthan की सरकार की जो भर्तियां हैं अगर उसमें बात करें बच्चों, तो हमने अधिकारी लेवल से लेकर फोर्थ ग्रेड लेवल तक सभी प्रकार की भर्तियों को कवर अप किया है। बच्चों, हमारा टारगेट सभी भर्तियों को कवर अप करना इसलिए है, कई बार हमें ऐसा लगता है कि कई बार कुछ अभ्यर्थी हैं जिनकी फैमिली कंडीशन की वजह से या किसी भी कारणवश जो, अ, अ, जो उनकी जो पढ़ाई है वो बहुत ही कम समय में छूट जाती है, यानी कि दसवीं या बारहवीं। तो बच्चों, हमने दसवीं यानी कि टेंथ और टेंथ प्लस टू के आधार पर भी भर्तियों को कवर अप किया है, ताकि आपका जो गवर्नमेंट सर्विस में जाने का सपना है वो किसी भी तरीके से रह ना पाए। और यदि आप एक अच्छे एजुकेटेड पर्सन हैं तो आप अधिकारी लेवल की भी तैयारी कर सकते हैं। हमने उन सारी वीडियोस को भी राज्य सरकार की, यानी कि आरएएस, अगर बात करें आरएएस, आरपीएस, आरटीएस, जिनका एग्जाम आरपीएससी करवाती है, उन भर्तियों को भी कंडक्ट करवाया है। तो बच्चों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Rajasthan HighCourt की भर्तियों के बारे में। और Rajasthan HighCourt की भर्तियों, Rajasthan HighCourt कौन-कौन सी भर्तियां यानी कौन-कौन से एग्जाम कंडक्ट करवाता है, इन पर भी हमने अलग से वीडियो बनाया है। लेकिन बच्चों आज हम बात कर रहे हैं Rajasthan की पर्टिकुलर अलग-अलग भर्तियों पर, यानी कि Rajasthan की जो भर्ती है जिसका नाम है सिविल जज कैडर। तो बच्चों ये सिविल जज कैडर है, बहुत से लोगों का न्यायपालिका में जाने का सपना होता है। तो अगर आप रुचि रखते हैं न्यायपालिका में जाने की और अपने आप को भविष्य में एक जज के रूप में देखना चाहते हैं, तो बच्चों इस भर्ती के लिए आपके पास जो योग्यता है वो होनी चाहिए, आपके पास लॉ में स्नातक डिग्री होनी चाहिए, यानी कि बात करें एलएलबी तो एलएलबी आपके पास होनी चाहिए। उसके अलावा आपको इंग्लिश, हिंदी और संस्कृत, इन भाषाओं का बच्चों ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि बच्चों Rajasthan के परिदृश्य से देख रहे हैं हम, तो हमें इन भाषाओं का ज्ञान होना चाहिए। उसके बाद बच्चों अगर बात करें आयु की, तो आयु आपकी सिविल जज के लिए 21 से लेकर और 40 बरस तक आप एक सिविल जज की भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। आगे बच्चों बात करें भर्ती प्रक्रिया की, तो बच्चों भर्ती प्रक्रिया 3 चरणों में होती है, जिसमें से पहला चरण होता है जिसमें एक प्री टेस्ट होता है जो क्वालिफाइंग नेचर का होता है। उसके बाद होती है बच्चों मेंस यानी कि मुख्य परीक्षा, और इसका जो तीसरा चरण है वो है इंटरव्यू यानी कि साक्षात्कार। तो बच्चों इंटरव्यू आपका तीसरा चरण है जो इसका इंटरव्यू होता है यानी कि साक्षात्कार। तो अब बच्चों बात करते हैं हम कि प्री जो इसका चरण है प्री, उसमें क्या रहता है, एग्जाम का पैटर्न, सिलेबस क्या रहता है। तो बच्चों आपने अगर लॉ में स्नातक कर रखी है तो स्नातक जितने भी स्नातक का जो सिलेबस है जो आपने एलएलबी के अंदर पढ़ा है वो सारा ही कवर हो पाता है, वो सारा ही इसमें पूछा जाता है। तो बच्चों अगर बात करें प्री परीक्षा की, तो इसमें एक पेपर होता है पेपर ए यानी कि पेपर फर्स्ट लॉ का, उसके बाद बच्चों इसमें दूसरा पेपर होता है पेपर सेकंड, ये भी होता है लॉ का। और फिर इसमें बच्चों पेपर होता है तीसरा, थर्ड, ये होता है इंग्लिश लैंग्वेज का। और चौथा होता है पेपर फोर्थ, ये होता है हिंदी, यानी कि इंग्लिश और हिंदी में प्रोफिशिएंसी टेस्ट किया जाता है कि आपको हिंदी और इंग्लिश का कितना नॉलेज है, यानी कि हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज का भी पेपर इसमें होता है। अब बच्चों ये पेपर होता है लगभग सौ, सौ, सौ और सौ, यानी कि चार सौ नंबर का ये पेपर होता है। और इस चार सौ नंबर के पेपर को आपको क्वालिफाई करना होता है सिर्फ। अब बच्चों मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स है वो जनरल कैटेगरी के लिए रहते हैं चालीस प्रतिशत और बाकी रिलैक्सेशन कैटेगरी के लिए रहते हैं वो पैंतीस परसेंट। अब बच्चों ये डिपेंड करता है चालीस परसेंट, ये डिपेंड करता है कि चालीस परसेंट मिनिमम है, लेकिन कई बार पदों के हिसाब से जितनी वैकेंसीज है उस हिसाब से कैटेगरीज वाइज कट ऑफ चालीस परसेंट से ऊपर भी जा सकती है। ये मिनिमम नेचर होता है इसका। बच्चों जो बच्चे क्वालिफाई करते हैं मेंस के लिए वो बच्चों मुख्य परीक्षा में बैठते हैं और मुख्य परीक्षा भी में भी चार पेपर होते हैं, जिसमें पेपर फर्स्ट होता है लॉ का, उसके बाद पेपर सेकंड होता है ये भी लॉ का, और सेम पैटर्न रहता है बच्चों पेपर थर्ड। लेकिन प्री के कंपैरेटिव अगर मेंस की बात करें तो इसका जो लेवल होता है वो अपर स्तर का होता है। ये बच्चों एक मध्यम स्तर का लेवल होता है, यहाँ पर अपर स्तर के लेवल के क्वेश्चन आते हैं। ये होता है बच्चों तीसरा हिंदी प्रोफिशिएंसी टेस्ट और इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट। इसमें बच्चों लॉ का पेपर आता है सौ मार्क्स का, दोनों सौ सौ के, और ये आते हैं पचास पचास के, यानी कि तीन सौ नंबर का पेपर होता है। अब बच्चों ये तीन सौ नंबर के पेपर को यानी कि मुख्य परीक्षा में जितने भी अभ्यर्थी पदों के हिसाब से इंटरव्यू के लिए बुलाए जाते हैं, तो बच्चों इंटरव्यू के लिए यहाँ पर तीन गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाता है, यानी कि जितनी सीटें हैं उनके तीन गुना अभ्यर्थियों को यहाँ पर बुलाया जाता है इंटरव्यू के लिए। तो इंटरव्यू की कट ऑफ को क्रॉस करने, मेंस की कट ऑफ क्रॉस करते हैं वो बच्चे बैठते हैं इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट होते हैं। बाद में बच्चों इंटरव्यू में जो चयन होते हैं बच्चे इंटरव्यू देने के बाद, क्योंकि इंटरव्यू होता है ये होता है पचास नंबर का, तो पचास और तीन सौ, साढ़े तीन सौ में से कट ऑफ निर्धारित होती है और उस कट ऑफ को अंतिम रूप से जिस अभ्यर्थी कट ऑफ को क्रॉस करते हैं वो सिविल जज के रूप में पद ग्रहण करते हैं। तो बच्चों आज की वीडियो में हमने जाना कि जो सिविल जज की भर्ती है वो कौन, उसका जो एग्ज़ाम है कौन सा बोर्ड कंडक्ट करवाता है और इस जो सिविल जज का एग्ज़ाम सिलेबस, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है। इसी प्रकार बच्चों आप हमारी विभिन्न भर्तियों के बारे में वीडियोस देख सकते हैं। आज की वीडियो में बच्चों इतना ही, धन्यवाद।